नमस्कार मित्रों, समस्याओं का समाधान यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, यदि आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आइए मित्रों, आज मैं आपको बड़ा ही दुर्लभ प्रयोग बताऊंगा, जो कि सामग्री तो सुलभ है और प्रयोग बड़ा दुर्लभ है। जय मित्रों, आपको बताऊंगा कि यह कौन सा लकड़ी है जिसकी जड़ से आप अपने घर की आने वाली सारी बाधाओं को दूर कर सकते हैं। जय मित्रों, आपकी सारी समस्या दूर होगी। मित्रों, यह एक पवित्र, बहुउपयोगी और सुगंधित लकड़ी है। जीवन के सभी संस्कारों में इसका उपयोग होता है। जब यह पौधा 17 से 18 वर्ष पुराना हो जाता है, तब इसके स्तंभ का केंद्रीय भाग, जिसे हृदय काष्ठ कहते हैं, वह बहुत ही महकदार हो जाता है। जय मित्रों, यही भाग पूजा इत्यादि के काम में आता है। जय मित्रों, यह लकड़ी दो प्रकार की होती है। जय मित्रों, एक तो सफेद होती है और दूसरी लाल कलर की होती है। जय मित्रों, इस लकड़ी के भिन्न भिन्न प्रयोजनार्थ काम आते हैं। जय मित्रों, इसकी प्रकृति ठंडी होती है। कहते हैं कि इसकी सुगंध से सर्प मोहित हो जाते हैं और इसके इर्द गिर्द लिपटे रहते हैं। जय मित्रों, समस्या का निवारण कैसे करें, आइए जानते हैं। तो मित्रों, यह है चंदन का पौधा। चंदन के वृक्ष की जड़ में गुरु पुष्य नक्षत्र से पूर्व अर्थात बुधवार की शाम को, यानी मित्रों जब गुरुवार हो, दिन गुरुवार हो और उस दिन पुष्य नक्षत्र हो, उससे एक दिन पहले यानी बुधवार को, बुधवार की शाम को थोड़े से पीले चावल इस चंदन के वृक्ष के नीचे आपको चढ़ाने हैं और एक लोटा जल भी चढ़ाना है। वहां दो अगरबत्ती जला करके आपको लगाना है। फिर हाथ जोड़ करके आमंत्रित करना है और दूसरे दिन सवेरे उठ करके बिना किसी औजार के सहायता से उसकी थोड़ी सी जड़ आप उखाड़ करके तोड़ करके ला लें और इस जड़ को अपने घर के मुख्य द्वार पर लटकाने से अथवा बांधने से अनावश्यक आने वाली समस्याएं उत्पन्न नहीं होती हैं।